तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। जी हाँ, ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और धमाकेदार है, इसलिए क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का मॉडल पेपर का सॉल्यूशन करने वाले हैं। जी हाँ, मॉडल पेपर के सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। और मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि ये मॉडल पेपर किसी गेस गाइड या फिर किसी किताब का मॉडल पेपर नहीं है, बल्कि बिहार बोर्ड की तरफ से ऑफिशियली जारी किया गया मॉडल पेपर है। बिहार बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर बिहार बोर्ड की तरफ से जारी किया गया ये मॉडल पेपर है और उसका सॉल्यूशन आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कराने वाली हूँ। और ये मॉडल पेपर का सॉल्यूशन मैं कुछ बातों को ध्यान में रखते हुए करा रही हूँ। सबसे पहली बात और सबसे इम्पॉर्टेंट बात तो ये है कि मॉडल पेपर के क्वेश्चन को देखकर, जो भी मैं आप लोग को कराने वाली हूँ इस वीडियो में, वो मॉडल पेपर के क्वेश्चन को देखकर आप लोग को अंदाज़ा मिलेगा कि हाँ, आप लोग के एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्वेश्चन पूछने का तरीका किस तरह से रहेगा। सबसे पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात, आप लोगों की प्रिपरेशन की जांच हो जाएगी कि आप लोग की तैयारी कितनी है। हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, आप लोग हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से कितना सही कर पा रहे हैं, आप लोग कितना पीछे हैं, आप कितना आगे हैं, आपकी तैयारी कैसी है, ये आप लोगों को पता चल जाएगा। और तीसरी बात ये है, इस बात को ध्यान में रखते हुए मैं ये मॉडल पेपर करा रही हूँ कि आप लोग को पता चले कि जो मैं पढ़ाती हूँ, जो मैं आप लोग को कंटेंट देती हूँ, जो रियल कंटेंट देती हूँ, जो ओरिजिनल कंटेंट देती हूँ, उससे आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि नहीं। और आप लोगों को जानकर ये आश्चर्य होगा कि जो भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ ना, ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का ऑल चैप्टर मैं कंप्लीट करा चुकी हूँ, टोटल बुक मैं कंप्लीट करा चुकी हूँ, उर्दू ग्रामर के लगभग टॉपिक को पढ़ा चुकी हूँ। तो जो भी टॉपिक मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ वो हर एक टॉपिक से मॉडल पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है। और ये हमारा रिकॉर्ड है, हमारा रिकॉर्ड है कि जो भी मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराती हूँ ना, उसी में से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा है तो प्रीवियस ईयर सेशन के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका कमेंट अभी भी हमारे कम्युनिटी पोस्ट में भरा पड़ा है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। ये मैं नहीं बोलती हूँ, ये हमारा तजुर्बा कहता है। आप लोग खुद इस मॉडल पेपर के क्वेश्चन को देखेंगे ना, जो भी आप लोगों को कराने वाली हूँ, आप लोग को खुद लगेगा कि जी हाँ, Muskaan mam गलत नहीं बोलती हैं, झूठ नहीं बोलती हैं, बिल्कुल सही बोलती हैं। हर एक क्वेश्चन जो कि मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ और मैं इंपॉर्टेंट समझते हुए वो पॉइंट बताई हूँ कि ये पॉइंट याद रखिएगा, आप लोग के एग्जाम में पूछा जा सकता है, वो वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट model model paper में पूछे गए हैं। तो सोचिए मॉडल पेपर में ये हाल है, तो जो आप लोगों का जब फाइनल एग्ज़ाम होगा और फाइनल एग्ज़ाम के क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसका क्या हाल होगा। जी हाँ, विश्वास बनाए रखें। मैं बोल रही हूँ ना कि जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आप लोग को कराऊंगी उसी में से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उससे बाहर नहीं पूछे जाएंगे। आप लोगों का ऑब्जेक्टिव में पचास में पचास आना तो तय है, ठीक है। बस ये विश्वास बनाए रखना है, लाइक शेयर करते रहना है, मोटिवेशन देते रहना है, क्योंकि आप लोग के लाइक शेयर प्यार और सपोर्ट से ही हमें मोटिवेशन मिलता है, ठीक है ना। तो जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ कि पचास में पचास आप लोगों का सही होगा, बस मैं आप लोगों को जो कह रही हूँ करने के लिए वो ज़रूर करें। सबसे पहली बात, जो कुछ भी मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का बुक कंप्लीट हो चुका है, उर्दू ग्रामर के लगभग टॉपिक को पढ़ा चुकी हूँ, तो जो स्टूडेंट हमारे द्वारा पढ़ाए गए इन सभी टॉपिक को पढ़ रखा है, तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि आज के इस वीडियो में मॉडल पेपर का जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं ना, सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आप लोग यूँ चुटकियों में दे सकते हैं। आप लोग के लिए सारा सवाल एकदम आसान लगेगा, सारे के सारे सवाल एकदम हलवा लगेंगे आपको, ठीक है। लेकिन जो स्टूडेंट नहीं पढ़ रखे हैं उनके लिए टफ लगेगा क्योंकि उन्होंने तो पढ़ा ही नहीं है। तो मैं आप लोगों से कहूँगी कि अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है, जो कुछ भी मैं टॉपिक पढ़ा चुकी हूँ उर्दू ग्रामर के भी और क्लास ट्वेल्थ के बुक का ऑल चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ रखा है तो ज़रूर पढ़ें, आप लोग को बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप लोग नहीं पढ़ते हैं ना तो फिर आप लोग पछताएंगे। अभी भी है वक्त, आप लोग कंप्लीट कर सकते हैं, अभी भी है वक्त, और लगा दीजिए अपना पूरा दम क्योंकि समय है बहुत कम। चलिए मैं आप लोग को बताती हूँ कि प्लेलिस्ट कैसे ढूंढना है। सबसे पहले तो आप लोग यूट्यूब खोलेंगे और Gyapan Academy सर्च करेंगे तो Gyapan Academy का लोगो आप लोग को दिखाई देगा। लोगो पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो Gyapan Academy का होम पेज खुल जाएगा, ठीक है। जैसे ही होम पेज खुलेगा तो आप लोग को प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में चले जाना है और प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जब आप लोग जाएंगे और स्क्रॉल करते हुए नीचे आप लोग को जाना है। स्क्रॉल करते हुए जब नीचे जाएंगे तो आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ उर्दू सेशन 2023-24 के नाम से प्लेलिस्ट दिखेगा और वही है प्लेलिस्ट। जब उसी प्लेलिस्ट पर आप लोग क्लिक करेंगे ना तो आप लोगों को 12th क्लास के उर्दू के प्रत्येक चैप्टर का प्रत्येक वीडियो मिल जाएगा। हालांकि उस प्लेलिस्ट में सब कुछ है, हर एक चैप्टर जो कि मैं आप लोगों को एकदम डीपली विस्तार से पढ़ाई हूँ, हर एक चैप्टर का वीडियो उसमें अवेलेबल है उस प्लेलिस्ट में। और यहाँ तक कि 12th क्लास के हर एक चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी वीडियो उसी में मिल जाएगा आप लोगों को। हर एक चैप्टर का, टोटल चैप्टर का जो मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा चुकी हूँ उसका भी वीडियो उसी प्लेलिस्ट में आप लोगों को दिखेगा। यहाँ तक कि जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आप लोगों को कराई हूँ 12th क्लास के उर्दू के हर एक चैप्टर का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव सब कुछ आप लोगों को उसी एक प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो आप लोग आई होप समझ गए होंगे कि प्लेलिस्ट कैसे ढूंढना है। उसके बाद से बात करें कि उर्दू ग्रामर का वीडियो आप लोग को कहाँ मिलेगा, तो उसी तरह करना है। Gyapan Academy सर्च करेंगे, लोगो दिखाई देगा, होम पेज मतलब लोगो पर क्लिक करेंगे, होम पेज खुलेगा, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में चले जाना है और प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाकर स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है तो आप लोग को प्लेलिस्ट का नाम दिखाई दे देगा Urdu grammar for new session 2023-24। और उस प्लेलिस्ट पर जब आप लोग क्लिक करेंगे ना तो उर्दू ग्रामर का प्रत्येक वीडियो आप लोग को मिल जाएगा। उर्दू ग्रामर में जितना भी टॉपिक मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ वो हर एक टॉपिक का वीडियो वहीं पर मिल जाएगा, ठीक है ना। तो आप लोग इस तरह जाकर हर एक वीडियो को देखकर हर एक टॉपिक को पढ़ सकते हैं और फिर आप लोग भी उर्दू में 95 प्लस ला सकते हैं, क्योंकि पिछले सेशन के जितने भी स्टूडेंट हैं वो उर्दू में 98 तक लाए हैं। तो आप लोगों की भी जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग एटलीस्ट 95 प्लस तो लेकर आए, ठीक है। चलिए 95 प्लस नहीं तो 90 प्लस लेकर आना है आप लोगों को। और मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि जो इन दोनों प्लेलिस्ट के प्रत्येक वीडियो को देखकर प्रत्येक टॉपिक को कवर कर लिया ना तो उसको 95 प्लस मार्क्स पक्का आना ही आना है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। तो आई होप आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आया होगा। चलिए अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं बहुत ज़्यादा बातें कर दी, इसी तरह 2-3 मिनट खर्च हो गया बात करने में। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को और ऑफिशियल मॉडल पेपर के सॉल्यूशन को करते हैं। और हाँ, अगर आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक शेयर नहीं किए हैं तो स्टार्टिंग में ही आप लोग लाइक शेयर ज़रूर कर दें, क्योंकि बीच में मैं आप लोग को क्वेश्चन कराने लगूंगी तो उसी दुनिया में आप लोग खो जाएंगे आंसर बताने में ही। और मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग को खुद से आंसर बताना है, आप लोग को चेक करना है कि आप लोग का सही हो रहा है कि नहीं और कितना गलत हो रहा है, कितना सही हुआ कितना गलत हुआ, आप लोग कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए, so now without any delay let's go to start. हाँ, तो फाइनली ये रहा बिहार बोर्ड का ऑफिशियल मॉडल पेपर, जो कि 12th क्लास के उर्दू का मॉडल पेपर है। ये आप लोग सोच रहे होंगे ये है ऑफिशियल मॉडल पेपर, ये तो हाथ से लिखा हुआ है। तो जी हाँ, हाथ से लिखा हुआ ही अपलोड किया गया है। बिहार बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर जो मॉडल पेपर 2024 का लेटेस्ट अपलोड किया गया है वो हाथ से लिखा हुआ ही है। ये ऑफिशियल मॉडल पेपर है और अच्छी बात है ना, हाथ से लिखा गया है तो। लेकिन जो आप लोगों के एग्ज़ाम हॉल में क्वेश्चन पेपर मिलेगा उसमें टाइपिंग किया हुआ रहेगा, हालांकि यहाँ पर भले ही हाथ से लिखा हुआ है, तो ये हमारे लिए और अच्छी बात है, हाथ से लिखा हुआ है तो। कोई भी हाथ से लिखा हुआ या हुआ हो या फिर टाइपिंग किया हुआ हो, बस मॉडल पेपर होना चाहिए, वो भी नहीं तो ऑफिशियल और लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित, ठीक है ना। तो 2024 का लिखा हुआ ये, या फिर आप यूँ कह सकते हैं 2024 का नया और लेटेस्ट मॉडल पेपर है, जो कि बिहार बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर ये जारी किया गया है। तो चलिए सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखते हैं। ये सारा इंस्ट्रक्शन दिया गया रहता है, दिशा निर्देश वगैरह क्वेश्चन पेपर के स्टार्टिंग में आप लोग देखे भी होंगे। क्वेश्चन पेपर स्टार्टिंग में दिशा निर्देश वगैरह दिया जाता है ना, 1 2 3 4 पॉइंट करके, कि हाँ कि क्वेश्चन पेपर में कितने खंड है और सेक्शन ए सेक्शन बी दो खंडों में बांटा गया है। सेक्शन ए में ऑब्जेक्टिव टाइप है, 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जिसमें से आप लोग को 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देना रहता है। जी हाँ, आप लोग के एग्जाम में जो क्वेश्चन पेपर होगा उसमें 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से आप लोग को 85 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देना रहता है। अगर 50 से आप लोग ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर दे दिए तो स्टार्टिंग से सिर्फ 50 ठो काउंट किया जाएगा और सिर्फ उसी को चेक किया जाएगा। ये सारा दिशा निर्देश लंबा चौड़ा जो क्वेश्चन पेपर में दिया गया रहता है वो दिया गया है। देखिए उर्दू में भी लिखा गया है कि उम्मीदवार को ओ एम आर सीट में अपना सवालिया किताबचा का सीरियल नंबर जो है ना, सीरियल नंबर लिखना होगा। यानी कि जो आप लोग का O M R sheet number है, ये जब आप लोग एग्ज़ाम हॉल में बैठे रहेंगे तो ये आप लोग को फॉलो करना है। वैसे यहाँ पर ये बोला जा रहा है ना कि जो स्टूडेंट है, जो एग्ज़ाम देने वाले विद्यार्थी हैं, उनको ओ एम आर सीट में अपना सवालिया किताबचा यानी कि क्वेश्चन पेपर का जो नंबर है ना, सीरियल नंबर, वो भरना रह भरना रहता है, तो लिखना ज़रूरी है, लिखना पड़ेगा। ये लंबा चौड़ा दिशा निर्देश है और इसी में लिखा गया है कि सेक्शन ए में 100 मारूजी सवालात है, यानी कि 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इनमें से सिर्फ 50 सवालों का जवाब आप लोगों को देना है। अगर 50 से ज़्यादा सवालों का जवाब दे देंगे तो सिर्फ पहले से 50 सवालों को शुमार किया जाएगा, यानी कि शामिल किया जाएगा, यानी कि स्टार्टिंग से 50 सवाल गिन लिया जाएगा और 50 सवालों का ही क्या होगा, आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चेक किया जाएगा और उसी का आप लोग को नंबर मिलेगा अगर आप लोग 50 से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन टिक करके चले आते हैं तो। ये सारी बात लंबा चौड़ा दिशा निर्देश देकर ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट। सेक्शन ए है और फिर से यहाँ पर दिया गया है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं ना कि सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखते हैं कि सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है यानी कि सौ में सौ टिक करना है, जबकि ऐसा नहीं है। सौ में से आप लोगों को पचास ही टिक करना रहता है, ये ध्यान में ज़रूर रखिएगा। चलिए तो स्टार्ट होता है यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। देखिए सबसे पहला सवाल ऑन द स्क्रीन आ चुका है आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर। पहला सवाल क्या है कि रॉकफेलर कौन था। ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। देखिए हर एक चीज़ क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के जितने भी चैप्टर है वो हर चालीस चैप्टर है ना, पूरा टोटल बुक ही मैं पढ़ा चुकी हूँ। और अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा है तो मैं बोल रही हूँ ना कि ये हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देना आप लोगों के लिए यूँ बाएं हाथ का खेल होगा, चुटकियों का खेल होगा। आप लोग जानते नहीं है भला रॉकफेलर कौन था, वो एक ताजिर था यानी कि बिजनेसमैन था। ये मैं आप लोग को एकदम इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी। तो रॉकफेलर ऑप्शन नंबर बी क्या था, ताजिर था, बिजनेसमैन था। Option number B is the correct answer, जो कि किस चीज़ का तजारत करता था, तो मिट्टी के तेल का। जी हाँ, मिट्टी का तेल का तजारत करके ये बहुत बड़ा आदमी बन गया था, बहुत बड़ा बिजनेसमैन। दूसरा सवाल देखिए, ये भी आसान सवाल है, किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन दहलवी ने बाग बहार जैसी किताब तर्जुमा की। ये भी मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ। देखिए जो जो मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ और इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई हूँ कि ये चीज़ याद रखिएगा, वो सारा क्वेश्चन मॉडल पेपर में पूछा गया है। और मॉडल पेपर में क्या, जो आप लोग का मेन एग्जाम होगा, जिस दिन आप लोग एग्जाम हॉल में बैठेंगे, रियल में एग्जाम देंगे, और जो आप लोग के हाथ में क्वेश्चन पेपर रहेगा ना, उस क्वेश्चन पेपर में भी वही सवाल होगा जो मैं आप लोगों को ऑलरेडी करा चुकी हूँ और करा चुकी रहूँगी। जी आप लोग के एग्जाम के पहले मैं एकदम ज़बरदस्त अंदाज में ऑल चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी, उसी में से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा। और यहाँ तक कि मैं आप लोग को जो कुछ भी पढ़ा चुकी हूँ ना उसी में से पूछेगा, ये याद ज़रूर रखिएगा। जो भी मैं ऑब्जेक्टिव और जो कुछ भी मैं आप लोग को पढ़ाती हूँ उसी में से क्वेश्चन पूछा जाता है। ये तो खैर आप लोग को पता होगा, ये मैं खुद नहीं बोल रही हूँ, ये मेरा तजुर्बा बोल रहा है, ठीक है ना। टॉप ऑफ द बेस्ट आने के लिए तजुर्बा पुरानी चाहिए होती है, ये अपने तजुर्बे के बेस पर मैं कह रही हूँ कि जो कुछ भी मैं आप लोगों को पढ़ाती हूँ उसी में से क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए किसकी ख्वाहिश पर मीर, मीर अमन दहलवी ने बाग बहार जैसी किताब लिखी थी, मैं आप लोगों को बताई हूँ ना, जॉन गिलक्रिस्ट, यानी कि option number B is the correct answer. सारा क्वेश्चन, सारा ये हर एक चीज़ पढ़ा चुकी हूँ, ये आप लोग के लिए एकदम आसान होगा, एकदम बाएं हाथ का खेल। बताइए ज़रा, आप लोग कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइएगा कि ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ कि नहीं, ये आप लोग के लिए एकदम आसान लग रहा होगा। ये देखिए तीसरा सवाल कि प्रॉमिस के अफसाना निगार कौन है, आप लोग जानते हैं प्रॉमिस के अफसाना निगार कौन है, वो है Jilani Bano. Option number A is the correct answer. एकदम हलवा सवाल, इससे आसान इस दुनिया में हो ही नहीं सकता है, ठीक है। चौथा सवाल कि मौलाना आज़ाद कहाँ मदफून है, तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को कहाँ दफन किया गया है, Option number C Delhi is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, पांचवा सवाल, आप लोग खुद आंसर बताते चलिए और मिलाते चलिए कि आप लोग का सही हो रहा है कि नहीं, ठीक है। और आप लोग कितना हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से कितना सही कर पा रहे हैं ये भी कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। पांचवा सवाल देखिए, दर्ज ज़ैल में से किसकी शादी लाहौर में हुई, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, बताइए दर्ज ज़ैल में से किसकी शादी लाहौर में हुई है। ऑप्शन ए में है प्रेमचंद, बी में है बेदी, सी में है कृष्णचंद्र और डी में है मंटू। बताइए ये थोड़ा आप यूँ कह सकते हैं पूरा अंदर जाकर खखोर कर नहीं पूछा जाता है, उस तरह से पूछा है, पूरा अंदर खखोर कर पूछा है, ये एकदम घुमा कर क्वेश्चन पूछा है कि दर्ज ज़ैल में से किसकी शादी लाहौर में हुई थी। लो भाई, अब इसको स्टूडेंट यहाँ पर चक्कर खा जाता है कि आखिर इसका क्या होगा। प्रेमचंद को आप लोग को पढ़ना ही नहीं है, बुक में दिया ही नहीं है, बेदी तो नहीं होंगे, कृष्णचंद्र तो ही नहीं होंगे, यानी कि option number D is the correct answer. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि अमीक हनफी का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है। आप लोग जानते हैं कि अमीक हनफी का रियल नेम, ये तो बहुत ज़्यादा आसान है, Abdul Aziz Hanafi, option number A is the correct answer. बताइए इतना टफ है? बहुत ही ज़्यादा आसान है। जो स्टूडेंट हमारे द्वारा पढ़ाए गए हर एक चैप्टर को पढ़ा होगा, उर्दू ग्रामर को पढ़ा होगा, उसके लिए बहुत आसान लग रहा होगा, ठीक है, ये मैं पूरे गर्व के साथ कह सकती हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, हम नहीं जानते किसकी नज़्म है, बहुत ही ज़्यादा आसान, यूजीनो मोन्ताले की नज़्म है। हम नहीं जानते नज़्म ये किसकी लिखी हुई नज़्म है, तो यूजीनो मोन्ताले के। और इसके जो मुतरजिम है यानी कि ट्रांसलेटर है वो कौन है, वो है ज़ाहिदा ज़ैदी। ये भी मैं आप लोग को पढ़ा, पढ़ाई थी और बताई थी, इंपॉर्टेंट समझते हुए। आठवां सवाल कि खलीलुर रहमान आज़मी ने आला तालीम कहाँ हासिल की। ऑप्शन ए में है आज़मगढ़, बी में है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, सी में है जामिया मिल्लिया इस्लामिया और डी में है जे एन यू। बताइए खलीलुर रहमान आज़मी ने आला तालीम कहाँ से हासिल की। आठ का जो सही जवाब होगा वो होगा option number B is the correct answer, Aligarh Muslim University. वो अलीगढ़ चले जाते हैं और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में आगे की तालीम हासिल करते हैं, आला दर्जे की तालीम हासिल करते हैं। Option number B will be the correct correct answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर नाइन कि जोश मलियाबादी, सॉरी जोश मलियाबादी नहीं है, जोश आज़ादी के बाद कहाँ चले गए थे। जोश वही बात है, जोश मलियाबादी आज़ादी के बाद कहाँ चले गए थे। ऑप्शन ए में है इंग्लैंड, बी में है ईरान, सी में है पाकिस्तान और डी में है अफगानिस्तान। अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा है तो आप लोगों को याद होगा, मैं इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी कि जोश मलियाबादी जो है ना, याद रखिएगा, आज़ादी के बाद पाकिस्तान चले गए थे। ये क्वेश्चन पूछ सकता है और देखिए यहाँ पर मॉडल पेपर में पूछ भी दिया गया है। इसका सही जवाब क्या होगा, पाकिस्तान, यानी कि option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, दसवां सवाल कि रासिख अजीमाबादी का मज़ार कहाँ है। ये भी मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी। सोचिए, इसीलिए मैं बोलती हूँ कि जो कुछ भी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ ना, चाहे ऑब्जेक्टिव हो, सब्जेक्टिव हो, ग्रामर हो, वो हर एक टॉपिक पढ़िए, क्योंकि वो हर एक टॉपिक आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है जो मैं आप लोगों को पढ़ाती हूँ। और जो बच्चा, जो स्टूडेंट हमारी बात को मानता है वो तो उसका कभी भी उर्दू में 95 प्लस आना ही आना है, ये आप लोग अपने माइंड में बिठा लीजिए, ठीक है ना। तो रासिख अजीमाबादी का मज़ार कहाँ है? इनका मज़ार है लोधी कटरा पटना सिटी में, यानी कि option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, ग्यारहवां सवाल कि ज़ेल में खाका कौन है? ऑप्शन ए में है बाग़ बहार, बी में है तौबतुल नसूह, सी में है नज़ीर अहमद की कहानी और डी में है फसाना अजायब। आप लोगों के बुक में जो 12th क्लास के उर्दू का बुक है उसमें सिर्फ एक ही खाका पढ़ना है जिसका नाम है नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस, इस सवाल का सही जवाब। नज़ीर अहमद की कहानी ये क्या है? खाका है।
आगे बढ़ते हैं, बारहवां सवाल कि अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है हैदराबाद, बी में है इलाहाबाद, सी में है मुरादाबाद और डी में है फर्रुखाबाद। तो अहमद जमाल पाशा, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा इलाहाबाद। इलाहाबाद में अहमद जमाल पाशा की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं, तेरहवां सवाल, तेरह नंबर प्रश्न है कि अम्मो की खादमा का क्या नाम है? देखिए ये भी इम्पोर्टेंट समझते हुए मैं आप लोग को पढ़ाई थी, पढ़ाई थी ना, आप लोग को याद होगा। तो देखिए जो लोग चैप्टर को नहीं पढ़े हैं, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग डिस्क्रिप्शन को खोलेंगे और लिंक पर क्लिक करेंगे तो हर एक चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा। अभी तक आप लोग नहीं पढ़े तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। अम्मो की खादमा का नाम रहता है क्या? ख्वाजा बी। जी हाँ, पूरी कहानी में आप लोगों को पढ़ाई थी, बताई थी। तो तेरह का option number B is the correct answer, Khwaja Bi. Question number fourteen है कि गुबार खातिर में क्या है? ऑप्शन ए में है अफसाने, बी में है नज़में, सी में है खुतूत और डी में है ड्रामे। गुबार खातिर ये ख़त का यानी कि खुतूत का मजमुआ यानी कि ख़त का किताब है और इसमें क्या रहेगा? और विजुअली बात है, ख़त का किताब है यानी कि इसमें खुतूत रहेंगे, ये ख़त ढेर सारे ख़त रहेंगे, ख़त का जमाई होता है खुतूत। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, पंद्रहवां सवाल है कि कामिल इनकलाब का तसव्वुर किसने पेश किया? बहुत ही आसान, इतना हलवा, मतलब जो स्टूडेंट हमारे से पढ़ा होगा ना, ऑल चैप्टर कंप्लीट किया होगा, मैं बोल रही हूँ, एक बार फिर से बोल रही हूँ कि वो एकदम खुश होगा सारा क्वेश्चन देखकर, क्योंकि हर एक क्वेश्चन को वो आराम से यूँ चुटकियों चुटकी बजाते हुए आंसर दे सकता है। जी हाँ, कामिल इनकलाब यानी कि संपूर्ण क्रांति का तसव्वुर पेश किए थे जयप्रकाश नारायण, यानी कि पंद्रह का option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, बर्क कलीसा कैसी नज़्म है? ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन, एकदम हलवा। बर्क कलीसा कैसी नज़्म है? आप लोग जानते हैं ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है जिसमें हंसी मजाक हो, कमेंट हो, उस तरह के नज़्म को कहते हैं ज़रीफ़ाना नज़्म। तो बर्क कलीसा जो है ना, ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है। आगे बढ़ते हैं, सत्रहवां सवाल कि क्वारंटीन किसका अफसाना है? ऑप्शन ए में है सादत हसन मंटू, बी में है जिलानी बानो, सी में है राजेंद्र सिंह बेदी और डी में है शफ़ी जावेद। तो क्वारंटीन जो है ना, ये अफसाना यानी कि कहानी है राजेंद्र सिंह बेदी का। राइटर कौन है, अफसाना निगार कौन है? तो वो है Rajendra Singh Bedi. Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अट्ठारह नंबर सवाल है कि खलीलुर रहमान आज़मी ने किसकी निगरानी में पीएचडी का मुकाला लिखा? ऑप्शन ए में है नादिर अली खां, बी में है प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी। तो जी हाँ, इसका ऑप्शन नंबर बी ही हो जाएगा, प्रोफेसर रशीद अहमद, प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी की निगरानी में खलीलुर रहमान आज़मी जो है ना पीएचडी का मुकाला लिखे थे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की जोश की जाय पैदाइश कहाँ है? ऑप्शन ए में है रामपुर, बी में है फैज़ाबाद, सी में है मलिहाबाद और डी में है लखनऊ। मज़ा आ गया ना? अगर आप लोग क्वेश्चन का आंसर दे पा रहे हैं, अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं आप लोग को जो कुछ भी पढ़ाई हूँ वो हर एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है, आप लोग सही आंसर कर पा रहे हैं, तो इससे बहुत, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। तो इस बात पर लाइक तो बनता है। वीडियो को अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं और शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक शेयर ज़रूर कर दें, लाइक शेयर तो बनता है। जी हाँ, कम से कम इस वीडियो का जो लाइक है, लाइक की संख्या वो पंद्रह सौ प्लस होना चाहिए।
आज के लिए, मतलब आज आप लोगों का 1500 प्लस लाइक ये आप लोग का टारगेट है, पहुंचा दे जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर करके। ठीक, बहुत बढ़िया। 19 का जोश की जाय पैदाइश यानी कि जोश मलिहाबादी की पैदाइश किस जगह पर हुई थी? उस जगह का नाम है मलिहाबाद। जोश मलिहाबादी नाम में ही क्लियर है, नाम में से ही पता चल जा रहा है कि जोश मलिहाबादी मलिहाबाद में पैदा हुए थे, ये भी मैं आप लोगों को बताई थी। तो option number C is the correct answer. बीसवां सवाल की रासिख के अजदाद कहाँ के रहने वाले थे? ऑप्शन ए में है लखनऊ, बी में है हैदराबाद, सी में है दिल्ली और डी में है इलाहाबाद। तो रासिख अजीमाबादी के जो आबा अजदाद थे यानी कि उनके जो बाप दादा थे वो रहने वाले थे दिल्ली के। Option number C will be the correct answer. अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इक्कीस, ट्वेंटी वन नंबर सवाल है कि सैयद सुलेमान नदवी की जाय पैदाइश कहाँ है? और इक्कीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दसना, यानी कि सैयद सुलेमान नदवी की पैदाइश दसना में हुई थी। बाईस नंबर सवाल कि बाग बाग बहार जो है ये किस फ़ारसी किताब का तर्जुमा है? बाग बहार ये जो किताब है किस फ़ारसी किताब से तर्जुमा यानी कि ट्रांसलेट किया गया है? ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन, इस दुनिया में इससे आसान सवाल तो हो ही नहीं सकता है। आप लोग जानते हैं किससे चहार दरवेश, चहार दरवेश नाम के फ़ारसी किताब का तर्जुमा किया गया, जिसका, जिस किताब का नाम रख दिया गया बागो बहार। तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, तेईस नंबर सवाल कि शफ़ी जावेद किस सिन्फ से वाबस्ता है? ऑप्शन ए में है शायरी, बी में है अफसाना, सी में है इंशाइया और डी में है खाका। तो तेईस नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी, ये तो एकदम हलवा, ये भी एकदम हलवा सवाल है। शफ़ी जावेद किस सिन्फ से वाबस्ता है? तो अफसाना से, अफसाना लिखा करते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, इनमें से किस रिसाले का ताल्लुक, किस रिसाले का ताल्लुक मौलाना आज़ाद से नहीं है? ऑप्शन ए में है अल हिलाल, बी में है हमदर्द, सी में है अल बलाग और डी में है लिसानुल सिद्क। आप लोग खुद सोचिए, आप लोग खुद ये चीज़ मिला सकते हैं कि किस रिसाले यानी कि किस पत्रिका का ताल्लुक, मतलब किस पत्रिका से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद संबंधित नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो मौलाना आज़ाद जो है ना वो अल हिलाल से भी संबंधित थे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं। अल बलाग से भी संबंधित थे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा। लिसानुल सिद्क से भी संबंधित थे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा, यानी कि option number B is the correct answer. Hamdard इस पत्रिका से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद संबंधित नहीं थे, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, पच्चीस नंबर सवाल कि जयप्रकाश नारायण किस दिन जेल से फरार होने में कामयाब हुए? किस दिन जेल से फरार हो गए थे यानी कि भाग गए थे जयप्रकाश नारायण? ऑप्शन ए में है होली के दिन, बी में है दुर्गा पूजा के दिन, सी में है दिवाली के दिन और डी में है शिवरात्रि के दिन। बताइए, ये बहुत ही आप यूँ कह सकते हैं मजाकिया भी बात है कि ये जयप्रकाश नारायण जो है ना जेल से फरार हो गए थे, भाग गए थे और कितनी फीट ऊंची दीवार को कूद कर ये भागे थे, जरा आप लोग कमेंट में लिख कर बताइए, ठीक है। और वैसे भी कुछ लोग कहते हैं कि ये जयप्रकाश नारायण जेल से भाग गए थे तो ये क्रांति जो है ना वो इन्हीं की वजह से सफल हुआ था। ये बहुत अच्छी बात है कि जेल से भाग गए थे, फरार हो गए थे। तो खैर इसका जो सही जवाब होगा ना पच्चीस का ऑप्शन नंबर सी होगा, दिवाली के दिन। दी, जी हाँ, दिवाली के दिन जो है ना जयप्रकाश नारायण जेल की दीवार से कूद कर भाग गए थे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन और अच्छा ये भी बताइए आप लोग कि वो कौन सा जेल था, कौन से जेल से ये कूद कर भागे थे और कितनी फीट की ऊंची दीवार से ये कूद कर भागे थे? ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ, अब आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, कमेंट में लिख कर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कि अकबर इलाहाबादी को किन खिदमात के सिलसिले में खान बहादुर का खिताब दिया गया? तो ये भी तो आसान सवाल है, अदालती खिदमात की वजह से अकबर इलाहाबादी को खान बहादुर का खिताब दिया गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि गालिब उर्दू के अलावा किस ज़ुबान में शायरी करते थे? तो उर्दू के अलावा ये फ़ारसी ज़ुबान में शायरी किया करते थे, ये भी मैं आप लोगों को बताई हूँ। और इनफैक्ट गालिब जो है ना, मिर्ज़ा गालिब, ये ज़्यादातर फ़ारसी ज़ुबान में ही शायरी किए हैं, बहुत ही कम उर्दू ज़ुबान में शेर व शायरी किए थे। लेकिन जब ये धीरे धीरे मशहूर होने लगे, इनको जो शोहरत मिली थी ना वो उर्दू शायरी से ही मिली थी। फ़ारसी शायरी में ये बहुत ज़्यादा फ़ारसी शायरी किए थे, लेकिन शोहरत मिली इनको उर्दू शायरी की वजह से। तो ये दो ज़ुबानों में शेर व शायरी किए थे, उर्दू और फ़ारसी। आगे बढ़ें, अट्ठाईस नंबर सवाल कि उर्दू हरूफ तहजी के कुल कितने हरूफ हैं? देखिए ये उर्दू ग्रामर से क्वेश्चन है और उर्दू ग्रामर भी मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट का भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग चले जाइए और लिंक पर क्लिक करेंगे तो उर्दू ग्रामर का प्रत्येक वीडियो आप लोग को मिल जाएगा। तो उर्दू हरूफ तहजी के कुल कितने हरूफ हैं आप लोगों को पता है। इसका ना तो ऑप्शन नंबर ए होगा, ना तो बी होगा, ना तो सी होगा, क्योंकि उर्दू हरूफ तहजी की तादाद जो है ना वो बावन है। तो ऑप्शन में कहीं भी बावन नहीं दिख रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। हालांकि ये जो मतलब लिखा गया है ना, इसमें कहीं कहीं गलत भी लिख दिया गया है, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर काटा गया है, ठीक है, यहाँ पर भी काटा गया है, देख सकते हैं। जो ऐसे होता है ना लिखने में, इंसान से गलती होती है। मैं बोलती हूँ ना कि हर इंसान जो है ना, इंसान को इंसान क्यों कहते हैं? क्योंकि इंसान से ही गलती होती है। अगर इंसान से गलती ही ना होता तब वो तो भगवान कहलाएगा, तब तो खुदा कहलाएगा, अल्लाह कहलाएगा। इंसान से ही गलती होती है। तो उसी तरह जैसे कि मैं भी कभी कभी बोलती हूँ तो ज़ुबान फिसल जाता है, तो हर इंसान से गलती होती है। उसी तरह यहाँ पर लिखते समय भी गलती हुई है, ठीक है, जहाँ पर बीच बीच में काटा भी गया है। अभी मैं कितना क्वेश्चन करा रही थी, अट्ठाईस करा रही थी ना। चलिए देखिए बहुत जगह काटा गया है, जैसे कि यहाँ पर भी काटा गया है, ठीक है, यहाँ पर भी काटा गया है। ये तो लिखने में थोड़ी बहुत गलती हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, उनतीस नंबर सवाल है कि जोश का पूरा नाम क्या है? जोश मलिहाबादी का पूरा नाम आप लोग को बताना है। उनतीस नंबर सवाल है और यहाँ पर भी थोड़ी सी मिस्टेक हुई है, मैं आप लोगों को बताऊंगी वो मिस्टेक क्या है इस क्वेश्चन में। सबसे पहले इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। ऑप्शन ए में है बशीर अहमद खां, बी में है शब्बीर अहमद खां, सी में है नज़ीर अहमद खां और डी में है शाहिद अली खां। जोश मलिहाबादी का पूरा नाम क्या है बताएं। इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? इस सवाल का सही जवाब जो होगा ना वो होगा शब्बीर हसन खां। और आप लोग देख सकते हैं इस क्वेश्चन में जो ऑप्शन दिया गया है, इस ऑप्शन में कहीं पर भी शब्बीर हसन खां नहीं लिखा गया है, यानी कि इन चारों ऑप्शन में कहीं पर भी आप लोग को शब्बीर हसन खां नहीं दिख रहा है, यानी कि ये क्वेश्चन में ऑप्शन ही गलत दिया गया है, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है, छोटी बहुत छोटी इतनी छोटी सी तो गलती हो ही जाती है।
ये जो शब्बीर अहमद खां लिखा गया है ना, ये यहाँ पर अहमद खां नहीं रहेगा, शब्बीर हसन खां, यहाँ पर गलती से अहमद खां लिखा गया है, कोई बात नहीं है। लेकिन मैं बोल रही हूँ ना कि जिस तरह भी ये लिखा गया है, जिसने भी लिखा है, वाकई में बहुत ही अच्छे तरीके से खूबसूरत राइटिंग के साथ वाकई में बहुत अच्छा लिखा गया है। ठीक है, ये तो छोटी बहुत गलती होती ही रहती है। शब्बीर अहमद खां, तो ये अहमद नहीं रहेगा, हसन रहेगा, Shabbir Hasan Khan. Option number B is the correct answer. ठीक है, यहाँ पर सही ऑप्शन जो है ना वो नहीं दिया गया है, बट कोई दिक्कत नहीं है। शब्बीर हसन खां याद रखिएगा, जोश मलीहाबादी का पूरा नाम क्या है? शब्बीर हसन खां। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीस नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में से रासिख किसके शागिर्द थे? ठीक है, हालांकि ये ऑफिशियल मॉडल पेपर है, याद रखिएगा, ये ऑफिशियल बिहार बोर्ड की तरफ से जारी किया ऑफिशियल मॉडल पेपर है, कोई बात नहीं है, भले ही टाइपिंग ना हो, हाथ से लिखा गया है, लेकिन है तो ऑफिशियल मॉडल पेपर है ना। तो बताइए, तीस नंबर सवाल है, दर्ज ज़ैल में से रासिख किसके शागिर्द थे? ये भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ, इंपॉर्टेंट समझते हुए यहाँ तक कि मैं आप लोगों को बताई थी ये कि रासिख किसके शागिर्द थे, याद रखिएगा। रासिख अजीमाबादी जो थे ना वो शागिर्द यानी कि स्टूडेंट थे मीर तकी मीर के, यानी कि ऑप्शन नंबर ए में है मीर तकी मीर, तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, इकतीस नंबर सवाल है कि सैयद सुलेमान नदवी की वफ़ात कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है कराची, बी में है लाहौर, सी में है लखनऊ, डी में है पटना। ये भी आसान सवाल, इतना आसान सवाल तो हो ही नहीं सकता है। सैयद सुलेमान नदवी की वफ़ात जी हाँ कराची में हुई थी। Option number A is the correct answer. अगला प्रश्न देखिए, इंशाइया हिजरत, इंशाइया हिजरत में मुसन्निफ़ ने मगरिब को किसकी अलामत करार दिया है? यानी कि इंशाइया जो है हिजरत, इस हिजरत नाम के इंशाइया में जो इंशाइया निगार है, मुसन्निफ़ यानी कि लेखक है, वो मगरिब को किसकी अलामत करार दिए हैं? तो ग़ुलामी की अलामत करार दिए हैं, यानी कि मगरिब की जितनी भी मुल्क हैं, मगरिब के जितने भी देश हैं, उनको ग़ुलामी की अलामत करार दिए हैं, यानी कि option number A is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कि महकमा इत्तलाआत व नशरियात में शफ़ी जावेद किस ओहदे पर फ़ायज़ हुए थे? तो महकमा इत्तलाआत व नशरियात में शफ़ी जावेद जो है ना, जिस जिस पोस्ट पर ये फ़ायज़ हुए थे, जिस ओहदे पर, उस ओहदा का नाम बताइए। इसका सही जवाब हो जाएगा डायरेक्टर। जी हाँ, डायरेक्टर के पोस्ट पर ये फ़ायज़ हुए थे, काम किए थे, नौकरी किए थे। तो option number D is the correct answer. Question number thirty four कि निसाब में मौलाना आज़ाद के कितने खतूत शामिल हैं? यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि हम लोग के सिलेबस में, हम लोग के बुक में, यानी कि क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के बुक में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के कितने खतूत शामिल हैं, कितने खतूत दिए गए हैं। तो चैप्टर का नाम ही है गुबार खातिर से तीन खतूत, यानी कि तीन खतूत आप लोग के निसाब में दिया गया, आप लोग के बुक में दिया गया है। तो option number C is the correct answer, Maulana Abul Kalam Azad के तीन खतूत। पैंतीस नंबर सवाल है कि जयप्रकाश नारायण का कौन सा खुतबा शामिल निसाब है, यानी कि जयप्रकाश नारायण का कौन सा उपदेश है जो कि हम लोग के सिलेबस में है? तो आप लोग जानते हैं कामिल इनकलाब यानी कि संपूर्ण क्रांति, तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं next question on the screen कि अकबर इलाहाबादी का असल नाम क्या है, यानी कि रियल नेम आप लोग को बताना है, और वो है अकबर हुसैन। ये एकदम आसान सवाल था। आगे बढ़ते हैं, देखिए कोई भी टफ क्वेश्चन नहीं है, अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ रखा है तो आप लोगों के लिए कोई भी सवाल टफ नहीं है, बहुत ही आसान है, बहुत ही हलवा है, ठीक है, बहुत ही हलवा लग रहा होगा आप लोगों के लिए। जिस तरह हलवा खाने में आसान होता है ना, उसी तरह ये आप लोग को, आप लोग के लिए सारे क्वेश्चन का आंसर देना आसान लग रहा होगा। जी हाँ, गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ़ होते हैं, एक मिनट रुक जाए। जी हाँ, लिखा गया है कि गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं हम लोग मतला, यानी कि option number B is the correct answer. एकदम आसान सवाल है, इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि अगर आप लोगों ने चैप्टर नहीं पढ़ा है, उर्दू ग्रामर भी नहीं पढ़ा है तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। सभी के प्लेलिस्ट का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। जो आप लोगों ने नहीं पढ़ा, अगर उर्दू ग्रामर नहीं पढ़ा है तो उर्दू ग्रामर पढ़ लें, ठीक है। अगर चैप्टर नहीं पढ़े हैं, 12th क्लास के उर्दू का बुक नहीं कंप्लीट किए हैं तो कंप्लीट कर ले फटाफट। अरशद मरहूम की मौत कितने साल की उम्र में हुई? तो आप लोग जानते हैं अता काकवी के बेटे हैं अरशद काकवी, और अरशद काकवी अभी जवान थे, 34 साल की उनकी उम्र थी, तो उनका इंतकाल हो गया, यानी कि उनकी मौत हो गई। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, 34 साल की उम्र में अरशद काकवी का इंतकाल हो गया। तो option number D will be the correct answer. आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर 39 कि मिजाज की तालीम कहाँ तक हुई थी? ऑप्शन ए में है बी ए, बी में है एम ए, सी में है पी एच डी और डी में है इंटरमीडिएट। तो मिजाज की जो तालीम हुई थी, शिक्षा आप यूँ कह सकते हैं, पढ़ाई लिखाई, वो बी ए तक ही हुई थी। बी ए पास कर लिए थे, लेकिन एम ए में जब इनका दाखिला हुआ ना तो एम ए की पढ़ाई ये नहीं कर पाए। तो option number A, B A is the correct answer. Question number 40 की सौदा का पूरा नाम क्या था? ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी, बी में है मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी, सी में है रफ़ी अहमद और डी में है मोहम्मद रफ़ी। और इसका सही जवाब तो आप लोगों को दिख ही जा रहा होगा, 40 का option number A Mirza Mohammad Rafi इनका नाम है और सौदा तखल्लुस है। तो ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, 41 नंबर प्रश्न यानी कि सवाल है कि इंशाइया निगार का मकसद क्या होता है? ऑप्शन ए में है जिद्दत तराजी, बी में है तंज़ व मज़ाह, सी में है सादगी और डी में है आलमाना बहस। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए जिद्दत तराजी। क्वेश्चन नंबर 42 कि बाग बहार कब लिखी गई? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ एक, बी में है अठारह सौ एक। तो जी हाँ, अठारह सौ एक ही हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। अठारह सौ एक में लिखकर तैयार कर दी गई थी बाग बहार नाम का किताब। क्वेश्चन नंबर 43 कि शफ़ी जावेद ने किस मजमून में एम ए किया? ऑप्शन ए में है उर्दू, बी में है फ़ारसी, सी में है समाजियात और डी में है अंग्रेज़ी। तो शफ़ी जावेद जो थे वो जिस सब्जेक्ट से एम ए किए थे उस सब्जेक्ट का नाम है समाजियात। जी हाँ, option number C is the correct answer. Next question, question number 44 कि गुबार खातिर के खतूत किस जेल से लिखे गए हैं? ऑप्शन ए में है हज़ारीबाग जेल, बी में है बानकीपुर जेल और सी में है किला अहमदनगर की जेल और डी में है तिहाड़ जेल दिल्ली।
तो गुबार खातिर के जितने भी खतूत थे ना, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जिस जेल में बैठ कर लिखे थे, उस जेल का नाम है किला अहमदनगर की जेल। जी हाँ, option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव कि कामिल इनकलाब के मुसन्निफ़ कौन है? ऑप्शन ए में है राजेंद्र कामिल, एक मिनट रुक जाए, कामिल इनकलाब के मुसन्निफ़ यानी कि संपूर्ण क्रांति के राइटर लेखक कौन है, जो कि आप लोग के बुक में दिया गया है कामिल इनकलाब। तो इसके राइटर जयप्रकाश नारायण, इसमें तो ऑप्शन देखने की जरूरत ही नहीं है। ऑप्शन नंबर सी में जयप्रकाश नारायण दिख रहा है, तुरंत टिक कीजिए, एकदम धीरे से टिक करना है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स कि नज़्म बर्क़ कलीसा में शायर ने गुलशन फितरत की बहार किसको कहा है? ये मैं आप लोग को हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी तो करा चुकी हूँ ना। जी हाँ, हर एक चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करा चुकी हूँ। अगर आप लोगों ने हर एक चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट नहीं किया है तो भी आप लोग ज़रूर करें, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक डाल दी हूँ, ज़रूर कर ले कंप्लीट। नज़्म बर्क़ कलीसा में शायर ने गुलशन फितरत की बहार किसको कहा है? मिस को कहा है। मिस नाम की लड़की रहती है तो मिस को कहा है, यानी कि option number A is the correct answer. इससे आसान सवाल तो इस दुनिया में नहीं हो सकता है। और ये हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आप लोग को करा चुकी हूँ, चैप्टर भी पढ़ा चुकी हूँ और यहाँ तक कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करा चुकी हूँ। ठीक है, और मज़ा आ रहा होगा आप लोगों को, एकदम खुशी हो रही होगी कि वाकई में हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग दे पा रहे हैं। हाँ, ये हो सकता है कि इसमें से तीन चार क्वेश्चन हैं जो कि टफ हैं आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए टफ लगेंगे चार पांच क्वेश्चन। तो अगर आप चार का चार पांच क्वेश्चन नहीं बना पा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सौ में से आप लोग चार पाँच ही ना क्वेश्चन नहीं बना पा रहे हैं, बाकी तो क्वेश्चन आप लोग बना ही ले रहे हैं, तो इसमें मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग की तैयारी एकदम ज़बरदस्त है और इसी तरह आप लोग की तैयारी रहनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन कि गालिब की वालिदा का क्या नाम था? ऑप्शन ए में है शरफुन्निसा बेगम, बी में है बदरुन्निसा बेगम और सी में है इज़्ज़तुन्निसा बेगम, डी में है सरवरी बेगम। इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। गालिब की वालिदा यानी कि माँ का नाम जो था वो क्या था? इज़्ज़तुन्निसा बेगम। जी हाँ, option number C is the correct answer. Question number forty eight है कि मिजाज लखनवी की वफ़ात कब हुई? तो मिजाज लखनवी की वफ़ात हो गई थी उन्नीस सौ पचपन में। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन की गम अरशद क्या है? ऑप्शन ए में है नज्म, बी में है मरसिया, सी में है कसीदा और डी में है क़ता तारीख। तो जी हाँ, क़ता तारीख है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, पचास नंबर सवाल की अंजुम के मानी क्या है? अंजुम इस शब्द का मतलब बताना है। ऑप्शन ए में है सूरज, बी में है चांद, सी में है सितारे और डी में है कहकशां। इस सवाल का आप लोग जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि कोई भी एक शब्द उठाकर पूछ सकता है, कोई भी एक लफ्ज़ उठाकर पूछ सकता है और हो सकता है कि उस लफ्ज़ का मानी आप लोग को नहीं पता रहे, तो इसमें मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, कोई बात नहीं है। अंजुम का मानी जो होता है ना, मैं बता देना चाहती हूँ, वो होता है सितारे। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, इक्यावन नंबर सवाल कि अहमद जमाल पाशा की वफ़ात कहाँ हुई?
अहमद जमाल पाशा की वफ़ात हो गई थी पटना में। ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है पटना, टिक कर दे धीरे से। आगे बढ़ते हैं बावन नंबर सवाल कि मंटू की वालिदा का क्या नाम था? ऑप्शन ए में है किरदार बेगम, बी में है सरदार बेगम, सी में है गुफ्तार बेगम और डी में है हाजरा बेगम। देखिए पचास क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, बावन नंबर सवाल कर रहे हैं तो आधा से ज़्यादा हम लोग कर लिए हैं। इस बात पर तो लाइक शेयर बनता है, मज़ा आ रहा है, आंसर आप लोग दे पा रहे हो, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन समझ में आ रहा है, वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक शेयर तो बनता है। लाइक कर दिए होंगे, आई होप आप लोग शेयर भी कर दिए होंगे, दोबारा शेयर कर दीजिए जितना ज़्यादा हो सके। पंद्रह सौ प्लस लाइक है आप लोगों का टारगेट, पूरा कर दे फटाफट लाइक शेयर करके। बहुत बढ़िया। बावन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सरदार बेगम। मंटू की वालिदा यानी कि माँ का नाम था सरदार बेगम। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री कि अफसाना इब्राहिम सक्का में किस गांव का तज़किरा है? ऑप्शन ए में है धोरन, बी में है घोरन, सी में है झोरन और डी में है भोरन। तो आप लोग जानते हैं इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा धोरन। और वाकई में यहाँ पर ऑप्शन भी बहुत मजाकिया दिया गया है, घोरन झोरन भोरन, ये पढ़कर भी हंसी आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। अफसाना इब्राहिम सक्का में जिस गाँव का तज़किरा हुआ है वो है धोरन गाँव। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर कि सरवर की वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? सॉरी सरवर नहीं, सुरूर, रजब अली बेग सुरूर। सुरूर के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? फिफ्टी फोर का जो सही जवाब होगा वो होगा option number A Mirza Asghar Ali. Fifty five number सवाल कि दर्ज ज़ैल में अली सरदार जाफरी का शेरी मजमुआ कौन है? ऑप्शन ए में है संग पैराहन, बी में है सियारगांव, सी में है परवाज़ और डी में है सिंदबाद। अब मैं आप लोग को फास्ट करा रही हूँ, एकदम हवाई जहाज़ के स्पीड से लेकर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चल रही हूँ, ठीक है। आप लोग भी फास्ट आंसर बताइएगा। जी हाँ, फिफ्टी फाइव का ऑप्शन नंबर सी परवाज़। अली सरदार जाफरी का जो शेरी मजमुआ है, शेर व शायरी का किताब, वो उसका नाम है परवाज़। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स कि मुतशायर के लफ्ज़ी मानी क्या है? बनावटी शायर। मुतशायर का मतलब क्या होता है? बनावटी शायर। तो देखिए असली शायर दिख रहा है, ये तो होगा नहीं, ये भी तो होगा नहीं, डी भी नहीं होगा, यानी कि नकली शायर। बनावटी शायर बोलिए फिर नकली शायर बोलिए, बात तो एक ही है, यानी कि option number A is the correct answer. Question number fifty seven है कि यगाना चंगेज़ी का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है? आप लोग जानते हैं, ये भी एकदम आसान सवाल है, मिर्ज़ा वाजिद हुसैन यास यगाना चंगेज़ी। देखिए मिर्ज़ा वाजिद हुसैन दिख रहा है ना, option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ से ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि यगाना चंगेज़ी का पहले पहल तखल्लुस क्या था? तो यास इनका तखल्लुस था और फिर बाद में इन्होंने अपना तखल्लुस चेंज कर लिया और इन्होंने यगाना लगाना स्टार्ट कर दिया। इनका तखल्लुस क्या हो गया? यगाना हो गया। तो इसी वजह से इनका पूरा नाम बोला जाता है मिर्ज़ा वाजिद हुसैन यास यगाना चंगेज़ी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट देखिए, मर्शिया गोई के लिए कौन सी हैयत मकबूल है? तो वो है मुसद्दस। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन की तारीख़ अदब में वली दखनी की वली दखनी के दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं। सॉरी एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़ देती हूँ। तारीख़ अदब में वली दखनी किसके दरमियान किसके दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं? आप लोगों को याद होगा, अगर याद नहीं है तो फिर से याद दिला देना चाहती हूँ कि ये मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी कि याद रखिएगा आप लोग कि तारीख़ अदब में किसको शुमाल और जुनूब के दरमियान पुल की तरह तसव्वुर किया जाता है, तो वो है वली दखनी। और यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि तारीख़ अदब में वली दखनी को किसके दरमियान एक पुल की तरह तसव्वुर किया जाता है, यानी कि देख दिखाई देते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए शुमाल और जुनूब, याद रखिएगा शुमाल जुनूब यानी कि उत्तर और दक्षिण के बीच पुल की तरह दिखाई देते हैं वली दखनी, क्योंकि उर्दू शायरी को जुनूब से शुमाल तक पहुंचाने का जो श्रेय जाता है वो वली दखनी को ही जाता है। तो एक बार फिर से बोल रही हूँ कि ये क्वेश्चन याद रखिएगा कि वली दखनी को शुमाल और जुनूब के दरमियान एक पुल की तरह तसव्वुर किया जाता है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, साठ नंबर सवाल कि कसीदा का वह कौन सा हिस्सा है जिससे गज़ल जैसी सिन्फ़ पैदा हुई, तो वह है कसीदे का तशबीब, स्टार्टिंग वाला हिस्सा। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, इकसठ नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में दक्कन का मशहूर शायर कौन है, और वो हैं वो है Nusrati. Option number A is the correct answer. Question number sixty two है कि सही जुमला है। अब यहाँ से ग्रामर से क्वेश्चन आना स्टार्ट हो चुका है, बताइए उर्दू ग्रामर से सही जुमला क्या है। लड़का ने देखा, बी में है लड़का देखा, सी में है लड़का से देखा और डी में है लड़का ने देखी। आप लोग जानते हैं ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं, सी भी नहीं होगा, डी भी नहीं होगा, यानी कि option number B is the correct answer, लड़का देखा, क्योंकि लड़का ने देखा भी तो अच्छा नहीं लग रहा है ना, ये सही जुमला नहीं है, लड़का देखा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री कि घबराना का हासिल मसदर क्या है। घबराना का हासिल मसदर आप लोग को बताना है। ये मसदर क्या होता है, मुश्तक क्या होता है, तशबीह, इस्तारा वगैरह, ये मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ ग्रामर में, अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो ज़रूर पढ़ लें, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आसानी से मिल जाएगा आप लोग को, ढूंढने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तिरसठ का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा घबराहट। जी हाँ, घबराना का हासिल मसदर जो होगा वो होगा घबराहट। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर कि तशबीह की निशानदही करें। देखिए तशबीह का मतलब होता है किसी एक चीज़ को दूसरे चीज़ के जैसा करार देना। ऑप्शन ए में है इब्न मरियम, बी में है ऊँट जैसा कद। देखिए इसमें लग रहा है ना कि ऊँट जैसा कद, कद को किसके जैसा बताया जा रहा है, ऊँट के जैसा, यानी कि एक चीज़ को दूसरे चीज़ के जैसा बताया जा रहा है। तो option number B is the correct answer. यहाँ पर तशबीह दी जा रही है, तो इसमें और सोचने वाली बात ही नहीं है। डायरेक्ट देखिए कि अगर तशबीह दी जा रही है, किसी एक चीज़ को दूसरे के जैसा बताया जा रहा है, तो वो क्या हो गया, तशबीह देना कहलाएगा। तो option number B is the correct answer. I hope आप लोगों को याद भी हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखिए कि जदीद उर्दू नज़्म की रिवायतों में किस नज़्म को अव्वलियत हासिल है। ऑप्शन ए में है दिवाली, बी में है मस्जिद कुर्तुबा, सी में है शब कदर और डी में है ईद। देखिए ये क्वेश्चन जो है ना आप लोग के सिलेबस से आउट पूछा गया है, ठीक है, मतलब सिलेबस से बाहर से पूछा गया है। और यहाँ तक कि ये भी क्वेश्चन आप लोग के सिलेबस से, मतलब उर्दू ग्रामर में जहाँ तक आप लोग का दायरा है, जहाँ तक का आप लाइन है, उस मतलब लाइन क्रॉस करके पूछा गया है, सिलेबस से बाहर पूछा गया है, ठीक है ना। बट कोई दिक्कत नहीं है। ये तशबीह, इस्तारा वगैरह मैं ज्ञापन ज्ञापन एंट्रेंस अकेडमी जो है, जहाँ पर एंट्रेंस और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कराई जाती है वहाँ पर पढ़ाई हूँ तशबीह इस्तिआरा वगैरह। वहाँ पर ज़ीरो लेवल से एकदम उर्दू पढ़ाया जाता है ना, तो वहाँ पर पढ़ाई हूँ तशबीह इस्तिआरा। तो अगर आप लोग नहीं पढ़े तो वहाँ से भी जाकर पढ़ सकते हैं, नहीं तो जब इतना डीपली जाकर मॉडल पेपर में पूछ दिया है तो मैं आप लोग को तशबीह इस्तिआरा वगैरह क्या है बता दूँगी Gyapan academy के इस प्लेटफॉर्म से भी, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग उर्दू में ज़ीरो टू हीरो, हीरो होना चाहते हैं, हर एक उर्दू ग्रामर के टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं, तो ज्ञापन एंट्रेंस अकेडमी से भी जुड़ सकते हैं। जी हाँ, वहाँ तो, वहाँ से तो एकदम स्टार्टिंग से ही पढ़ाया जाता है ज्ञापन एंट्रेंस अकेडमी पर। और क्वेश्चन नंबर 65 देखिए, ये भी आप लोग के सिलेबस से आउट पूछा गया है। जदीद उर्दू नज़्म की रिवायतों में किस नज़्म को अव्वलियत हासिल है? यहाँ पर जो है ना, मुझे लगता है कि option number C is the correct answer होगा, शब्बे कदर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 66 है कि यहाँ से जाओ में जाओ कौन सा फेल है। यहाँ से जाओ में, ये एक जुमला है, यहाँ से जाओ, और इस जुमले में ये जो जाओ है ये कौन सा फेल है, कौन सी क्रिया है? तो आप लोग जानते हैं यहाँ से जाओ, ये हुक्म दिया जा रहा है ना, और जिस फेल, जिस क्रिया में हुक्म दिया जाए कि यहाँ से जाओ, ये मत खाओ, मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ, जिसमें हुक्म हो, जिस क्रिया में, जिस क्रिया में हुक्म हो, ठीक है, उस तरह के फेल को, उस तरह की क्रिया को कहते हैं हम लोग फेल अमर, यानी कि 66 का option number B is the correct answer, fail अमर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 है कि दिन में तारे नज़र आना का क्या मतलब है। ये एक मुहावरा है, दिन में तारे नज़र आना, और इस मुहावरा का मतलब आप लोग को बताना है। ऑप्शन नंबर ए में है ग्रहण लगना, बी में है मायूसी छा जाना, सी में है सूरज की रोशनी मतलब फीकी पड़ जाना, और डी में है हर तरफ रोशनी होना। तो दिन में तारे नज़र आने का मतलब होता है मायूसी छा जाना। Option number B is the correct answer. ये आसान सा सवाल है, ज़्यादा टफ नहीं है। क्वेश्चन नंबर 68 है कि सहरुल बयान क्या है। तो ये तो ना तो कसीदा है, ना तो रुबाई है और ना ही नाविल है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मसनवी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 69, 69 नंबर सवाल कि लफ्ज़ शब की ज़िद क्या होगी। ऑप्शन ए में है रात, बी में है अंधेरा, सी में है रोशनी और डी में है रोज़। शब और रोज़ आप लोग सुने होंगे। शब का मतलब होता है रात, ठीक है, तो ऑप्शन ए तो होगा नहीं, बी भी नहीं होगा और सी भी नहीं होगा, यानी कि option number D is the correct answer. शब का ज़िद यानी कि उल्टा बताना है, तो शब का मतलब होता है रात, रात का उल्टा तो रात खैर होगा नहीं, अंधेरा भी नहीं होगा, रोशनी भी नहीं होगा, यानी कि डायरेक्ट आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ जानी चाहिए कि शब का ज़िद जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 70 नंबर सवाल है कि कैंची इस्म नकरा की कौन सी किस्म है। ऑप्शन ए में इसमें हालिया, बी में इसमें फ़ाइल, सी में इसमें आला और डी में है इसमें ज़र्फ़। और इसका जो सही जवाब होगा 70 का वो होगा ऑप्शन नंबर सी, जिस इस्म से औज़ार या फिर हथियार का होना ज़ाहिर हो उस इस्म को कहते हैं इसमें आला। देखिए कैंची, औज़ार या फिर हथियार का होना ज़ाहिर हो रहा है ना इस इस्म से, तो इसको क्या कहेंगे, इसमें आला कहेंगे। क्वेश्चन नंबर 71, अब ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बचा हुआ है और मात्र 30 क्वेश्चन है, 70 तो क्वेश्चन कर ही लिए, 71 नंबर सवाल आप लोग की स्क्रीन के ऊपर है, मात्र और 30 क्वेश्चन बचा हुआ है। बोलेगा किस तरह का फेल है, ये तो एकदम आसान सवाल है। बोलेगा यानी कि अभी बोला नहीं है, बोलेगा यानी कि आने वाले समय में बोलेगा, यानी कि फ्यूचर में बोलेगा, मुस्तकबिल में बोलेगा, तो ऑप्शन नंबर सी मुस्तकबिल इज़ द करेक्ट आंसर.
आगे बढ़ते हैं सेवेंटी टू, ऊद हिंदी किसके खतूत का मजमुआ है? ये भी मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी कि याद रखिएगा मिर्ज़ा गालिब के दो खतूत के मजमुए हैं, यानी कि दो ख़त के किताब है। पहला का नाम है ऊद हिंदी और दूसरा का नाम है उर्दू मुअल्ला। और देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि ऊद हिंदी किसके खतूत का मजमुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गालिब। या फिर यहाँ पर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछे कि उर्दू मुअल्ला किसके खतूत का मजमुआ है, तो भी मिर्ज़ा गालिब ही होगा। दोनों का नाम याद रखिएगा, उर्दू हिंदी और उर्दू मुअल्ला, ये दोनों जो है ना खतूत का मजमुआ है, यानी कि ख़त का किताब है। किसका लिखा हुआ, तो मिर्ज़ा गालिब का लिखा हुआ। आगे बढ़ते हैं, सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि जुल्म की ज़िद क्या होगी। ऑप्शन ए में है आदिल, बी में है अदल, सी में है अदालत और डी में है अदलिया। तो जुल्म की ज़िद यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द, यानी कि अपोजिट वर्ड जो होगा ना वो होगा अदल। जी हाँ, तिहत्तर का option number B is the correct answer. Question number seventy four कि अंधेरे घर का दिया से क्या मुराद है। अंधेरे घर का दिया आप इस तरह से यूँ कह सकते हैं, अंधेरे घर का चिराग किसको कहते हैं, औलाद को कहते हैं। तो सेवेंटी फोर का एक सेंस निकाल सकते हैं कि option number C is the correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव देखिए कि राशिद लोमड़ी की मानंद चालाक है। राशिद जो है ना लोमड़ी के मानंद चालाक है, इसमें किसको तशबीह दी गई है, किसको तशबीह दी गई है। ऑप्शन ए में है राशिद, बी में है लोमड़ी, सी में है की मानंद और डी में है चालाक। देखिए राशिद की तशबीह दी गई है किस चीज़ से, तो लोमड़ी से, कि राशिद लोमड़ी की मानंद चालाक है, यानी कि लोमड़ी के जैसे चालाक है। तो राशिद की तशबीह दी गई है लोमड़ी से। तो यहाँ पर क्वेश्चन यही पूछा जा रहा है कि इसमें किसको तशबीह दी गई है, यानी कि राशिद को तशबीह दी गई है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता कि इस जुमले में किससे तशबीह दी गई है, तब हो जाता लोमड़ी, क्योंकि लोमड़ी से तशबीह दी जा रही है राशिद को। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा क्या गया है कि इसमें किसको तशबीह दी जा रही है, तो राशिद को तशबीह दी जा रही है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। देखिए एक ही चीज़ को, एक ही बात को मैं दो तीन बार इसलिए बोल देती हूँ ताकि आप लोग के माइंड में वो बात फिट हो जाए, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स कि गाय का मुज़क्कर क्या है। ऑप्शन ए में है भैंस, बी में है भैंसा, सी में है बैल और डी में है बछड़ा। तो गाय का जो मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग शब्द होगा वो होगा बैल। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल सेवेंटी सेवन नंबर सवाल ऑन द स्क्रीन है कि दर्ज ज़ैल में मकतूल क्या है। ऑप्शन ए में है इसमें फ़ाइल, बी में इसमें मफूल, सी में इसमें ज़ात और डी में इसमें सिफत। और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसमें मफूल। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है कि तशबीह के लिए लाजिम है। ऑप्शन नंबर ए में है मुश्तरक आवाज़, बी में है मुश्तरक सिफत यानी कि सिफ़ात, और सी में है मुश्तरक अल्फाज और डी में है मुश्तरक बनावट। तो तशबीह देने के लिए जो ज़रूरी है, लाजिम है, वो है जी हाँ मुश्तरक सिफ़त। कोई भी सिफ़त, कोई भी क्वालिटी, कोई भी विशेषता की बुनियाद पर ही किसी एक चीज़ को किसी दूसरे चीज़ के जैसा करार दिया जाता है, यानी कि option number B will be the correct answer. Question number seventy nine है कि क्वारंटीन अफसाना में किस वबा का जिक्र है। ऑप्शन नंबर ए में है तप दक, बी में है मलेरिया, सी में है प्लेग और डी में है नमूना सॉरी निमोनिया। यहाँ पर गलत मुझे लगता है टाइप हो गया है, टाइप सॉरी लिखा गया है बट कोई दिक्कत नहीं है। सेवेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, डायरेक्ट आप लोगों को क्वेश्चन पढ़ना है और आंसर फट से आप लोग के माइंड में आ जाना चाहिए। अच्छा, क्वारंटीन, इस क्वारंटीन नाम के अफसाना में तो प्लेग नाम की बीमारी का जिक्र है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी में देखिए प्लेग दिख ही रहा है, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको टिक कर दीजिए। बस क्वेश्चन को पढ़ना है और आंसर आप लोग के दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए, और जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है। अस्सी नंबर सवाल कि यहाँ मत आओ में मत आओ कौन सा जुमला है। यहाँ मत आओ हुक्म तो दिया जा रहा है लेकिन नहीं आने का, काम को नहीं करने का जिक्र हो रहा है, काम को नहीं करने का हुक्म दिया जा रहा है कि तुम यहाँ मत आओ। तो जिस क्रिया में हुक्म दिया जा रहा हो लेकिन किसी काम को नहीं करने का हुक्म दिया जा रहा होगा ना, उस फेल यानी कि उस क्रिया को कहते हैं हम लोग फेल नहीं, यानी कि option number C is the correct answer. देखिए जिस जुमले से हुक्म देना जाहिर हो, जिस क्रिया से हुक्म होना, हुक्म देना जाहिर हो, मतलब जिस क्रिया में हुक्म दिया जाए, जिस फेल में हुक्म दिया जाए उसको कहते हैं फेल अम्र। लेकिन हुक्म तो दिया जाए और हुक्म दिया जाए तो किसी काम को नहीं करने का हुक्म दिया जाए तो उसको कहेंगे फेल नहीं। तो option number C is the correct answer. यहाँ पर किसी काम को नहीं करने का हुक्म दिया जा रहा है कि यहाँ मत आओ, वहाँ मत जाओ, तो ऑप्शन नंबर सी फेल नहीं इज़ द करेक्ट आंसर. आगे बढ़ते हैं, इक्यासी नंबर सवाल है कि मुहावरा अपना उल्लू सीधा करने का क्या मतलब है। ये एक मुहावरा है अपना उल्लू सीधा करना, इसका क्या मतलब है। ऑप्शन ए में है बेपरवाह होना, बी में है मतलब निकालना, सी में है नुकसान पहुंचाना और डी में है गुरूर करना। इसमें तो खैर सोचने वाली बात ही नहीं है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, मतलब निकालना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 82 है कि इस्म की तादाद एक से ज़्यादा हो तो उसे क्या कहते हैं। जब कोई भी चीज़ एक से ज़्यादा हो जाए, कोई भी एक इस्म एक से ज़्यादा हो जाए उसको हम लोग जमा कहते हैं, यानी कि प्लूरल कहते हैं। और किसी भी एक चीज़ को हम लोग वाहिद कहते हैं और एक से ज़्यादा चीज़ को क्या कहते हैं, जमा कहते हैं। तो option number B is the correct answer. देखिए इतना आसान सवाल पूछा गया है और इतना ही आसान सवाल आप लोग के बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाता है, ठीक है ना। तो पहले से ही आप लोग फ्री रहें, एकदम माइंड को फ्रेश करके रखना है, बोझ नहीं लेना है माइंड में, ठीक है ना। माइंड पर ज़्यादा बोझ नहीं लेना है कि पता नहीं किस तरह के सवाल पूछे जाएंगे, टफ होंगे, ऐसे होंगे वैसे होंगे, ऐसा नहीं है। बहुत आसान सवाल पूछे जाते हैं और इसी वजह से तो यहाँ पर मॉडल पेपर जारी किया जाता है बिहार बोर्ड की तरफ से। क्वेश्चन नंबर 83 है कि जमउल जमा के की मिसाल है। देखिए जमउल जमा कहते हैं जो लफ्ज़ जो है, जो लफ्ज़ जमा हो और फिर उसका दोबारा जमा बना दिया जाए, मतलब कि जो लफ्ज़ प्लूरल हो लेकिन उसका दोबारा प्लूरल बना दो, तो उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जमउल जमा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए में है जवाहरात, ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, क्योंकि जौहर होता है आप लोग जानते हैं और जौहर से जवाहर बनता है, ठीक है, यानी कि जौहर का जमा हो गया जवाहर और जवाहर का भी फिर दोबारा जमा बना दिया जाता है, यानी कि प्लूरल, प्लूरल बना दिया जाता है जवाहरात। तो यहाँ पर दो बार बन गया है, ये दो बार जमा बना दिया गया है, तो option number A is the correct answer. इसी को तो क्या कहते हैं, जमउल जमा कहते हैं, ठीक है। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 84 देखिए, ज़हीन तालिब इल्म में ज़हीन क्या है। ऑप्शन ए में है इसमें आला, बी में है सिफत, सी में इसमें ज़र्फ़ और डी में है फेल।
ज़हीन तालिब इल्म, देखिए ये भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आप लोग को कराई थी, याद होगा अगर आप लोग को, और इसी तरह का क्वेश्चन मैं ली थी, बस तालिब इल्म की जगह मैं एक लड़की का नाम रख दी थी, ज़हीन, पता नहीं उस लड़की का नाम क्या था, मतलब कोई एक लड़की का नाम था, लेकिन क्वेश्चन यही था जो मैं आप लोग को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी तो। और इसी तरह का क्वेश्चन था कि ज़हीन ज़हीन तालिब इल्म में ज़हीन क्या है। ऑप्शन ए में इसमें आला है, बी में सिफत है, यानी कि option number B is the correct answer, सिफत, क्योंकि ज़हीन क्या है, सिफत है, एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषता है, जो कि तालिब इल्म स्टूडेंट की क्वालिटी बता रहा है कि स्टूडेंट यानी कि तालिब इल्म कैसा है, तो ज़हीन है। तो ऑप्शन नंबर बी सिफत इज़ द करेक्ट आंसर, यानी कि ज़हीन क्या है, सिफत है, विशेषता है, क्वालिटी है। आगे बढ़ते हैं, 85 नंबर सवाल है कि मैं पटना जाऊंगा, यह कौन सा ज़माना है। ऑप्शन ए में है फ़ेल माजी, बी में है फ़ेल मुस्तकबिल, सी में है फ़ेल हाल और डी में है माजी करीब। मैं पटना जाऊंगा यानी कि गया नहीं हूँ, मतलब जो काम होगा वो आने वाले समय में होगा, फ्यूचर में होगा, यानी कि मुस्तकबिल में होगा, तो मुस्तकबिल लगा दीजिए, option number B is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 86 है कि दर्ज ज़ैल में माजी शकिया कौन है। ऑप्शन ए में है अहमद आया होगा, बी में है सॉरी <coughs> बी में है महमूद जाता था, सी में है हामिद आया था और डी में है अहमद आ चुका है। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा, माजी शकिया कौन है। देखिए जिस जुमले को पढ़कर लगे कि इसमें शक पाया जा रहा हो उसको कहते हैं माजी शकिया। अब मैं आप लोग को बता दी, इसका सही जवाब बता दीजिए, आसान सवाल है। देखिए कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको बस आंसर से मतलब होता है, क्वेश्चन पढ़ लिए आंसर बता दिए, बोलते हैं कि जल्दी जल्दी मैम आंसर बता दीजिए, हमें समझना नहीं है। और कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कि समझते हैं, क्वेश्चन का आंसर उन क्वेश्चन का आंसर उनका जानना ज़रूरी होता है, लेकिन उसके साथ साथ समझना भी ज़रूरी होता है। तो जो स्टूडेंट क्वेश्चन को समझ कर आंसर देते हैं ना, और फिर आंसर जब दे देते हैं और टीचर जब समझाता है तो चीज़ों को समझते हैं ना, वो मतलब वो और भी बाकी सभी चीज़ों पर पकड़ बना लेते हैं, वो चीज़ों को समझते हैं, तो उससे रिलेटेड अगर दूसरा क्वेश्चन पूछ भी दिया गया तो उनके लिए फ़ायदा करता है। तो इसी वजह से मैं आप सभी लोगों के लिए बोलूँगी कि आप लोग सिर्फ आंसर मतलब नहीं, आंसर पर डिपेंड नहीं रहिए कि हाँ जल्दी जल्दी आंसर बता दीजिए, हम लोग जल्दी जल्दी मिला ले रहे हैं, उसके बाद से ख़त्म करते हैं लाइव क्लास, इस तरह भी नहीं होना चाहिए। आप लोग क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं, सही बात है, सही हो जा रहा है, तो फिर आप लोग को जब मैं बता रही हूँ कि हाँ ये आंसर क्यों सही हुआ, तो ये भी आप लोग समझिए कि इसका ऑप्शन नंबर बी या फिर सी मतलब सही हुआ तो क्यों हुआ, ठीक है ना, ऐसा क्यों हुआ, रीज़न जानने की कोशिश कीजिए, चीज़ों को समझिए। यहाँ पर माजी शकिया पूछा जा रहा है, तो अभी मैं आप लोगों को बताई कि जिस जुमले में शक हो, बताइए अहमद आया होगा, इसी में तो शक पाया जा रहा है ना कि पता नहीं वो आया होगा कि नहीं आया होगा, मुझे लग रहा है कि अहमद आया होगा, अब अहमद आया होगा कि नहीं आया होगा मुझे नहीं पता, यानी कि इस जुमले को पढ़कर लग रहा है कि इस जुमले में शक पाया जा रहा है, तो option number A is the correct answer. बाकी महमूद जाता था, हामिद आया था, अहमद आ चुका है, इन तीनों जुमलों को पढ़कर ऐसा नहीं लग रहा है कि इसमें शक पाया जा रहा है, लेकिन अहमद आया होगा, इस जुमले को पढ़कर लग रहा है कि इसमें शक है, शक पाया जा रहा है। तो option number A is the correct answer. अब जो स्टूडेंट इसको समझ गए तो उनको तो ये समझ में ये चीज़ भी आ गया होगा कि माजी शकिया किसे कहते हैं, लेकिन जिन स्टूडेंट को सिर्फ आंसर से मतलब रहता है कि मैम फटाफट बताइए, इतना समझाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आंसर बता दीजिए हम लोग मिला लेंगे, तो वो चीज़, वो स्टूडेंट तो इस चीज़ को समझेंगे नहीं ना। तो फिर इस तरह से अगर दूसरा क्वेश्चन पूछ दिया तो वो लोग देन कंफ्यूज होकर रह जाएंगे। तो इसीलिए मैं बोलती हूँ कि साथ साथ में जो मैं आप लोग को समझाती हूँ ना, वो चीज़ भी आप लोग समझते चले। क्वेश्चन नंबर 87 देखिए कि दर्ज ज़ैल में कौन मुज़क्कर है। ऑप्शन ए में है महफिल, बी में है सरकार, सी में है मुखालफत और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो मुज़क्कर पूछा जा रहा है यानी कि पुलिंग लफ्ज़ पूछा जा रहा है और 87 का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि महफिल भी मुज़क्कर लफ्ज़ है, सरकार भी क्या है, सरकार भी क्या है, दर्ज ज़ैल में क्या पूछा जा रहा है, दर्ज ज़ैल में कौन मुज़क्कर लफ्ज़ है। तो यहाँ पर सरकार भी क्या है, ये भी मुअन्नस है। और उसके बाद से सॉरी सॉरी रुक जाएं एक मिनट रुकें, क्वेश्चन नंबर 87 क्या पूछा जा रहा है कि दर्ज ज़ैल में कौन मुज़क्कर है यानी कि पुलिंग है। तो देखिए ऑप्शन ए तो होगा नहीं क्योंकि ये मुअन्नस है, बी भी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा, तो बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं इज़ द करेक्ट आंसर. आगे बढ़ते हैं 88 नंबर सवाल कि खाना खाओ कौन सा फेल है। ऑप्शन ए में है फेल अमर, बी में है फेल नहीं, सी में है फेल मज़ारे और डी में है फेल हाल। खाना खाओ यानी कि इसमें हुक्म दिया जा रहा है और अभी मैं आप लोगों को बताई कि जिस जुमले में हुक्म दिया गया हो उसको कहते हैं, जिस काम को करने के लिए हुक्म दिया गया हो उसको कहते हैं फेल अमर। तो option number A is the correct answer, fail अमर, क्योंकि इसमें हुक्म दिया जा रहा है कि खाना खाओ यानी कि काम करने का हुक्म दिया जा रहा है, खाने का हुक्म दिया जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। 89 नंबर सवाल है कि इसमें फ़ाइल का मिसाल है। ऑप्शन ए में है देखने वाला, बी में है देखा हुआ, सी में है देखागा और डी में है देखना। तो यहाँ पर इसका जो सही जवाब होगा वो होगा देखने वाला 89 का, क्योंकि फ़ाइल कहते हैं काम करने वाले इंसान को, जो व्यक्ति काम करता है, जो शख्स काम करता है उसको कहते हैं इसमें फ़ाइल। तो ऑप्शन नंबर ए देखने वाला, यानी कि वो कोई शख्स है जो कि देखने का काम कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं 90 नंबर सवाल और मात्र 10 क्वेश्चन बचा हुआ है, आंसर फटाफट बताएं कि मंदरजा ज़ैल में इसम नकरा यानी इसमें आम कौन है। इसमें नकरा आप लोग को बताई हूँ, कॉमन नाउन को कहते हैं जिस नाम से पूरी जाति का बोध हो। ऑप्शन ए में है गंगा, ये एक, एक स्पेशल नाम बता दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं। बी में है जमुना, ये भी नहीं होगा क्योंकि एक खास नाम बता दिया गया है। डी में है झेलम, ये भी एक खास नाम बता दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा नदी, क्योंकि नदी में सभी नदियाँ आ जाएंगी, गंगा नदी भी, जमुना नदी भी, झेलम नदी भी, नदी में नदी की पूरी जाति आ जाएगी। तो इस नदी से पूरी जाति का बोध हो रहा है, इस नाम से पूरी जाति का बोध हो रहा है, तो इस नाम को, इस इस्म को क्या कहेंगे, इसमें नकरा कहेंगे। तो 90 का option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, 91 नंबर सवाल है कि खबर की जमा क्या होगी। ऑप्शन ए में है खबीर, बी में है मुखब्बर, सी में अखबार और डी में है अखबार। बताइए, ये मैं आप लोगों को जब उर्दू ग्रामर पढ़ा रही थी, यहाँ तक कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो उर्दू ग्रामर का कराई थी उसमें बताइए मैं आप लोगों को ये क्वेश्चन कराई थी कि नहीं, बिल्कुल हूबहू वही क्वेश्चन यहाँ पर उठाकर पूछ दिया गया है मॉडल पेपर में। सोचिए, ये होता है तजुर्बा, और इसी वजह से मैं बोलती हूँ कि टॉप ऑफ द बेस्ट आने के लिए तजुर्बा पुरानी चाहिए। और यहाँ देखिए, जो कुछ भी मैं जो भी क्वेश्चन कराती हूँ, जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराती हूँ, उसी में से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये तो खैर आप लोग को पता ही होगा, अगर विश्वास नहीं है तो पिछले साल का अभी भी कमेंट पिछले स्टूडेंट का भरा पड़ा है, आप लोग जाकर कम्युनिटी पोस्ट में अभी भी है देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। खबर का जमा प्लूरल यानी कि बहुवचन क्या होगा, अखबार, यानी कि option number C is the correct answer. जी हाँ, इक्यानवे का ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, बानवे नंबर सवाल है कि तुम ज़रूर पास करोगे, ये कौन सा ज़माना है। तुम ज़रूर पास करोगे यानी कि अभी पास किए नहीं हो, आने वाले समय में यानी कि फ्यूचर में तुम ज़रूर पास करोगे, यानी कि क्रिया जो होगी, काम होगी, आने वाले समय में होगी, यानी कि मुस्तकबिल में होगी। तो बानवे का ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिए, मुस्तकबिल में होगी। आगे बढ़ते हैं, तिरानवे नंबर सवाल है कि मैं आया था कौन सा सेगा है। देखिए, मैं तो हो जाएगा वाहिद, ठीक है, और हाजिर है, मतलब एक तो मैं क्या है, हाजिर है, सॉरी सॉरी मैं जो मैं आया था, ये जो लफ्ज़ है, ये जो जुमला है मैं आया था, इसमें जो मैं लफ्ज़ है, मैं से पता चल रहा है कि मुतकल्लिम यानी कि फर्स्ट पर्सन, और मैं यानी कि सिंगुलर है यानी कि वाहिद। तो देखिए मैं क्या है, एक मुतकल्लिम भी है और प्लस वाहिद, यानी कि हम लोग तो नहीं बोला गया है, जमा तो होगा नहीं, वाहिद होगा, तो वाहिद और मुतकल्लिम, वाहिद मुतकल्लिम हो जाएगा, option number C is the correct answer. और वैसे भी सेगा क्या होता है, वाहिद मुतकल्लिम, जमा मुतकल्लिम, वाहिद गायब, जमा गायब, वाहिद हाजिर, जमा हाजिर, ये सब क्या होता है मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। इस टॉपिक को ज़रूर पढ़ लीजिएगा सेगा से, क्योंकि इससे तीन क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्वेश्चन पेपर में तीन क्वेश्चन आता है सेगा से। तो अभी तक आप लोग नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक भी बताई हूँ सेगा पहचानने का। तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है उर्दू ग्रामर का, आप लोग क्लिक करेंगे मिल जाएगा आप लोग को वीडियो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 94 देखिए कि दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है। ऑप्शन ए में है नात, बी में है अजान, सी में है नमाज और डी में है हज। आप लोगों के हिसाब से क्या होगा? हमारे हिसाब से तो ऑप्शन नंबर डी लग रहा है, हज, तो option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 95 कि किस फेल में, किस फेल में हाल और मुस्तकबिल दोनों ज़माना पाया जाता है। हाल और मुस्तकबिल यानी कि प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों ज़माना, दोनों काल पाया जाता हो। तो इसका जो सही जवाब होगा ना वो होगा ऑप्शन नंबर सी, फेल मज़ारे। ये मैं आप लोग को फेल बताई हूँ, फेल किसे कहते हैं और फेल की कितनी किस्में हैं, ये जब मैं आप लोग को पढ़ा रही थी तो वहाँ पर बताई थी कि हाल और मुस्तकबिल दोनों ज़माना जिस जुमले में पाया जाएगा, जिस फेल में पाया जाएगा, उस फेल, उस क्रिया को कहते हैं फेल मज़ारे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 96 कि अहमद पढ़ रहा है, इसमें अहमद क्या है? ऑप्शन ए में है फेल, बी में है सिफत, सी में है फ़ाइल और डी में है मफूल। और इसका सही जवाब होगा, जी हाँ, अहमद पढ़ रहा है। इस सेंटेंस में, इस जुमले में अहमद काम कर रहा है, यानी कि पढ़ने का काम कौन कर रहा है, अहमद कर रहा है। तो जो इंसान, जो शख्स, जो इस्म काम करता है, काम करने वाले शख्स को कहते हैं फ़ाइल, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, देखिए इसी में फ़ाइल है, तो C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, संतानवे नंबर सवाल है कि रूह की सिफत क्या होगी, option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट, अब मात्र दो क्वेश्चन बचा हुआ है, अंठानवे अंठानवे तो अभी बताइए, निन्यानवे और सौ, और दो क्वेश्चन। अंठानवे नंबर सवाल है कि मैं इंतज़ार कर रहा डैश डैश है, यानी कि खाली जगह है, खाली जगह पर क्या रहना चाहिए। ऑप्शन ए में है है, बी में है हो, सी में है हूँ और डी में है। तो ये तो बहुत ज़्यादा आसान है, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, यानी कि option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 99 है। हालांकि यहाँ पर हूँ लिखा गया था, देखिए हूँ यहाँ पर लिखा गया है, फिर यहाँ पर हूँ नहीं लिखना था ना, तो इस वजह से फिर दोबारा मिटाया भी गया है, <laughs> कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 99 देखिए, अकरम खेल रहा है, कौन सा सेगा है। ऑप्शन ए में है वाहिद गायब, बी में है वाहिद हाजिर, सी में है वाहिद मुतकल्लिम और डी में है जमा मुतकल्लिम। क्वेश्चन नंबर 99 का जो सही जवाब हो जाएगा ना, वो हो जाएगा, बताइए क्या होगा, अकरम खेल रहा है। तो देखिए अकरम जो है ना, सबसे पहले तो ये गायब में आ जाएगा, यानी कि थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन हो जाएगा। फर्स्ट पर्सन कहते हैं जो इंसान कहता हो, यानी कि बोलने वाले इंसान को फर्स्ट पर्सन, ठीक है, सेकंड पर्सन सुनने वाले इंसान को, और थर्ड पर्सन जिसके बारे में बात की जाए उसको थर्ड पर्सन कहते हैं। तो अकरम खेल रहा है, ये थर्ड पर्सन है, यानी कि गायब है। उसके बाद से अकरम किसी एक की बात की जा रही है, यानी कि वाहिद है, यानी कि अकरम वाहिद है और प्लस गायब है, तो वाहिद गायब, यानी कि option number A is the correct answer. इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि देखिए यहीं पर दो क्वेश्चन सेगा से मिल गया और आप लोगों के क्वेश्चन पेपर में तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि सेगा को पढ़ लें, इस तरह सही रहेगा, क्वेश्चन सेगा से नहीं छूटेगा, ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। सौ नंबर सवाल कि दर्ज ज़ैल में मुअन्नस कौन है, लास्ट सवाल है, हंड्रेड नंबर सवाल। ऑप्शन ए में है दही, बी में है मोती, सी में है कुर्सी और डी में है हाथी। मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ बताना है, कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है, दही है कि मोती है कि कुर्सी है कि हाथी है। तो देखिए दही खट्टा है, यानी कि आप लोग बोलते हैं ना कि दही खट्टा है, यानी कि दही तो मुअन्नस होगा नहीं, स्त्रीलिंग होगा नहीं, ये तो पुल्लिंग होगा, तो ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं। उसके बाद से मोती चमकीला होता है, बोलते होंगे आप लोग, यानी कि मोती क्या है, मुज़क्कर है, ये भी मुअन्नस नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी भी कट हो गया। उसके बाद से देखिए डी हाथी, हाथी भी क्या है, ये भी एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, तो ऑप्शन नंबर डी भी कट गया, यानी कि option number C is the correct correct answer. आप लोग सुने भी होंगे कुर्सी टूट गई, टूट गई यानी कि कुर्सी जो लफ्ज़ है ये मुअन्नस है, स्त्रीलिंग है, तो option number C is the. तो फाइनली ये था क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का ऑफिशियल मॉडल पेपर जो कि बिहार बोर्ड की तरफ से जारी किया गया था, जो कि 2024 के एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि बिहार बोर्ड जो एग्ज़ाम कंडक्ट करता है ना, उसके क्वेश्चन पेपर का जो लेवल है वो किस तरह का होगा। बहुत ही आसान, उतना मतलब टफ नहीं होता है ना, तो बहुत ज़्यादा ईजी, तो आप यूँ कह सकते हैं ईजी और मॉडरेट में होता है, कभी भी टफ नहीं पूछा जाता है। I hope आप लोग को पता चल गया होगा कि क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं और क्वेश्चन पूछने का तरीका क्या होता है। और इस मतलब जब आप लोग को अंदाज़ा लग गया होगा तो इस हिसाब से आप लोग तैयारी करें, ठीक है ना। और मुझे पता है कि आप लोग बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन किए होंगे, इट मीन्स आप लोगों का हंड्रेड में एटलीस्ट कम से कम तो अस्सी आना ही चाहिए, ठीक है ना जी, क्योंकि मुझे अपनी टीचिंग पर विश्वास है। जहाँ तक मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ ना, हंड्रेड में आप लोग नाइन्टी ला सकते हैं, नाइन्टी फाइव ला सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग का हंड्रेड में एटी भी आया है ना, अस्सी नंबर आया है, फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग की तैयारी अच्छी है। लेकिन कोशिश करें कि आप लोग हंड्रेड में नाइन्टी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर दें, ठीक है ना। हालांकि एग्ज़ाम हॉल में बैठकर ऐसी गलती नहीं कीजिएगा। एग्ज़ाम हॉल में बैठकर जो आप लोग एग्ज़ाम देते हैं ना, जो क्वेश्चन पेपर मिलता है उसमें भी हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, तो आप लोग को हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से हंड्रेड सही नहीं कर देना है, हंड्रेड का हंड्रेड लगा कर नहीं चले आना है, बल्कि हंड्रेड में से पचासी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आप लोग को देना है, ठीक है। अगर आप लोग पचास से ज़्यादा दे दिए तो फिर स्टार्टिंग से पचास तो काउंट कर लिया जाएगा और उसी को चेक किया जाएगा। तो आप लोग पचासी, आप लोगों को एग्ज़ाम हॉल में जब बैठ कर आंसर देना है ना क्वेश्चन पेपर का, तो सौ में पचासी लगाइएगा और कोशिश कीजिएगा जिस पर आप लोगों को हंड्रेड परसेंट विश्वास है कि हाँ इसका यही आंसर होगा, उसी को लगा कर आए, ठीक है ना। तो चलिए, आई होप आप लोग को कोई भी दिक्कत परेशानी, कोई भी डाउट नहीं होगा। लेकिन फिर भी कोई भी डाउट है, कोई भी मतलब कहीं पर भी कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को मैं क्लियर कर दूँ। बाकी जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं, छोटे बड़े भाई बहन हैं, चारों तरफ शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों सभी लोग जो है ना अपनी प्रिपरेशन की जाँच कर सकें, ठीक है ना। चलिए, और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।